छत्तिस गड़ की उत्तर जस्पूर छेत्र में सघन वन के अलावा जीवों के प्रजातियों में भी अनेक विविद्ता पाई जाती है यहां जीवों के हजारों प्रजातियां पाई जाती है सरीश्रीफ, रेप्टाइल्स, वर्ग के जीव मेरे कैमरे में कैद हो चुका है साप, कच्छुआ, डैनोसौर इसी वर्ग में आते हैं यहां गार्डन लिजार्ड है, जिसे छेत्रिये लोग गिर्गिट, टेटंगा, इत्यादी नाम से जानते हैं इसका बग्यानिक नाम कैलोटिस, वर्षी कलर है यहां अत्यधी के तापमान में रह सकता है जबकि ठंड में जीवन यापन करना इस प्राणी को कठीन होता है यहां कोल्ड ब्लडेट प्राणी है अर्थात कम तापमान पर यह सुसुपता आवस्था में अर्थात हाइबर्नेशन में चला जाता है डानसोर इसके पूर्वज होते हैं इनकी त्वचा में रूखा तथा सल्क पाया जाता है इसके अलावा इसकी त्वचा में एक खास प्रकार का प्रोटीन होता है जिसे पिग्मेंट्स कहते हैं यह पिग्मेंट्स तंत्री का तंत्र द्वारा नियंतित किया जाता है यदि यह प्राणी हरे पत्तियों के बीच होगा तो अपनी त्वचा में हरे रंग की पिग्मेंट्स की सांद्रता को ब्रिधी कर देता है जिसकी वज़से गिरगीट अपनी रंग हरा कर देगा इसके अलावा आसपास के वातावरन के अनुशार अपनी रंग बदलता है मादा एक बार में पाँच से बीस अंडे तक दे सकती है इस प्राणी के काटने से विश नहीं पाया जाता है खाद श्रिंखला में यह प्राणी अपनी प्रमुक भूमी का निभाती है यह प्राणी प्रकृति के लिए अती आवशक है जो हमारे चैनल पे नए है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी नोटिफिकेशन ओन रखें जिससे हम जो भी वीडियो बनाते हैं आप तक पहुंच जाएगा जिससे हमारे चैनल का जिससे हमारे चैनल जाएगा